हेलो फ्रेंड्स, अपने YouTube channel advocate Amit Kumar Gupta में आज जो केस मैं आप लोगों के सामने डिस्कस करूंगा उस केस का नाम है Mahashian Di Hatti private limited versus deputy commissioner of income tax. ये केस चार सौ अड़तालीस I T R page number six six seven पे रिपोर्ट हुआ और मैटर एक सितंबर दो हज़ार बाईस को डिसाइड किया गया। इस केस के अंदर assessee को section one forty eight A clause B का नोटिस इशू किया गया। assessee को यह कहा गया कि assessee ने एक करोड़ नब्बे लाख रुपए की बोगस परचेज ली है और ये जो परचेज बुक की है assessee ने वो तेईस पार्टी से, अलग अलग पार्टी से ली है, लेकिन assessee को section one forty eight A clause B के अंदर कोई भी मटेरियल अवेलेबल नहीं कराया गया। यहाँ तक भी नहीं बताया गया कि ये कौन कौन सी पार्टीज ऐसी हैं जिनसे assessee ने बोगस परचेज ली है। assessee ने जब section one forty eight A clause B के नोटिस का जवाब दिया तो उसमें assessee ने ये कहा कि जब तक आप मुझे ये इंफॉर्मेशन नहीं दोगे, जब तक मैं एक शो कॉज नोटिस का जवाब देने में समर्थ नहीं हूं। और assessee ने उन डॉक्यूमेंट्स की मांग की, लेकिन assessee के उन डॉक्यूमेंट्स के मांगने पर भी डिपार्टमेंट ने, असेसिंग ऑफिसर ने assessee को ये इंफॉर्मेशन सप्लाई नहीं की और section one forty eight A clause D का ऑर्डर पास कर दिया और Section एक सौ अड़तालीस का नोटिस इशू कर दिया कि आपकी Reassessment Section एक सौ सैंतालीस में की जाएगी। और कहने का तात्पर्य यह है कि उसका जो नोटिस है वो ड्रॉप नहीं किया गया। assessee जो है वो DELHI HIGH COURT में रिट पिटीशन फाइल करी। assessee का ये कहना था कि साहब, जब तक मुझे शो कॉज नोटिस में ये नहीं बताया जाएगा कि मुझे क्या अपना जवाब देना है, या दूसरे शब्दों के अंदर यदि शो कॉज नोटिस वेग होगा तो किसी भी assessee के लिए उसका जवाब देना संभव नहीं है, और जब तक हम जवाब नहीं देंगे जब तक section one forty eight A clause C के अंदर डिपार्टमेंट उसको कैसे कंसीडर करेगा। जब कोर्ट ने पूरे मैटर को देखा तो कोर्ट का यह कहना था कि बिना प्रॉपर शो कॉज नोटिस के, जिसके अंदर assessee को पूरी बात बताई जाए कि किस वजह से assessee का केस रीओपन किया गया है, जब तक वो इंफॉर्मेशन नहीं बताई जाएगी जब तक assessee जो है वो शो कॉज नोटिस का रिप्लाई नहीं दे सकता, और ऐसी परिस्थिति के अंदर assessee का केस रीओपन करना फोर कॉर्नर्स ऑफ लॉ के अंदर नहीं है। कोर्ट ने इस मैटर को रिमांड बैक कर दिया असेसिंग ऑफिसर को और ये कहा कि assessee को पूरी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाए ताकि assessee जो है वो अपने प्रॉपर शो कॉज नोटिस का जवाब दे पाए। फ्रेंड्स, इस केस के अंदर जो assessee है उसकी करीबन सात सौ करोड़ रुपए की टर्नओवर है, काफ़ी बड़ा assessee है, तो वो कोर्ट जा सकता है और कोर्ट जाकर के वो इस बात को कह सकता है कि साहब मेरी प्रॉपर तरीके से मुझे इंफॉर्मेशन नहीं मिली और उसका स्टेक थोड़ा सा बड़ा है तो वो कह सकता है। लेकिन उन सारे केसेस के अंदर जिसके अंदर एक चालीस पचास लाख रुपए का अमाउंट इन्वॉल्व होता है, जहाँ पे assessee छोटा होता है, उतनी उसकी वर्थ नहीं होती, तो उसके साथ भी डिपार्टमेंट सेम ट्रीटमेंट कर रहा है, उसको इंफॉर्मेशन नहीं सप्लाई कर रहा। तो पहली बात तो यह है कि उसके साथ उसी स्टेज पर अनजस्टिस हो गया जब उसको इंफॉर्मेशन नहीं दी गई और उसका केस रीओपन कर दिया गया। और यदि ऐसा assessee भी यदि कोर्ट चला जाएगा तो कोर्ट जाकर भी, भी उसको यही कहा जाएगा कि साहब जाओ इंफॉर्मेशन ले लो असेसिंग ऑफिसर से। तो ऐसी परिस्थिति के अंदर section one forty eight A clause D के ऑर्डर को क्वैश करना, एक सौ अड़तालीस के नोटिस को क्वैश करना और उसको रिमांड बैक कर देना, as per my opinion with due respect to the various high courts, वो एक फिस्कल लॉस की ग्रोथ के लिए सही नहीं है, वो assessee के साथ सही मायने में न्याय नहीं है। क्योंकि यदि ऐसे नोटिस को वॉइड एब इनिशियो करार दिया कर दिया जाएगा कोर्ट के द्वारा, तो एक डिपार्टमेंट को एक झटका ये लगेगा कि यदि वो पूरे प्रोसीजर्स को फॉलो नहीं करते तो वो अब assessee के अगेंस्ट नहीं जा पाएंगे। और ऐसे एरेंट ऑफिसर्स के अगेंस्ट एटलीस्ट एक मेमो तो जरूर इशू होना चाहिए, ताकि वो जब अगले सालों की असेसमेंट करें या ऐसे नोटिस भेजें तो वो सारी इंफॉर्मेशन दें। वो खाली एक assessee को एक नोटिस भेज करके अपनी जिम्मेवारी को पूरा ना समझें और assessee को पूरी जानकारी दें, जिसकी वजह से assessee जो है वो असेसिंग ऑफिसर को पूरा अपना रिप्लाई सबमिट कर सके। फ्रेंड्स, मेरी जो पूरी एप्रीहेंशन जो है वो रिट कोर्ट से वो ये है कि केसेस को रिमांड बैक नहीं किया जाना चाहिए। केसेस ऐसे केसेस जहां पर there is a clear cut violation of the procedures of the law, उन केसेस के अंदर या तो assessee को कॉस्ट दी जाए जो कि असेसिंग ऑफिसर बियर करे और फिर रिमांड बैक किया जाए, और यदि रिमांड बैक करना है तो कॉस्ट के साथ किया जाए, अदरवाइज रिमांड बैक नहीं किए जाने चाहिए। एक बार फिर मैं केस का नाम रिपीट कर रहा हूं। केस का नाम है Mahashian Di Hatti private limited versus Deputy Commissioner of Income Tax. Thank you friends.